हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Plus Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन से कभी भी कॉल करते हैं तो call karne पे मोबाइल फोन की जो डिस्प्ले होती है ये ऑफ हो जाती है, ठीक है। इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने मोबाइल फोन से कॉल करते हैं ना किसी को भी, तो कॉल जो हमारे हमारे फोन की जो डिस्प्ले होती है ना ये ऑफ हो जाती है। तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन को रिबूट करना है। इसके लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रिबूट करने से, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला काम करना क्या है कि आपके मोबाइल फोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए इस कॉलिंग के ऐप को आप उंगली से दबा के रखिए तो आपका ये छोटा सा पेज ओपन होगा। इस छोटे से पेज में आपको ये ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ है इसे टैप करना है। आपका ये ऐप इन्फो का पेज ओपन होगा, इसमें आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होगा, इसमें आपको नीचे ये क्लियर कैच का ये ऑप्शन पहले टैप करना है, ठीक है। आपको इस क्लियर कैच के पेज में ओके का बटन टैप करना है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको दोबारा से क्लियर डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आएगा डिलीट ऑल डेटा का, इसे आपको ओके कर देना है। तो आपका इस बार यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन का ये कॉलिंग का ऐप रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की जो call karne पर डिस्प्ले ऑफ हो जाती है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की जो call karne पर डिस्प्ले ऑफ हो जाती है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। रीसेट आप लिखेंगे ना तो थोड़ी देर में आपको फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन शो होगा नीचे, ये वाला फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इसमें आपको नीचे सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है, इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो call karne पर डिस्प्ले ऑफ हो जाती है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आप पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके फोन की जो call karne पर डिस्प्ले ऑफ हो जाती है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके फोन में call karne पर डिस्प्ले ऑफ हो जा रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।